Hello everyone, you are welcome to best notes tutorial. और आज हम करने वाले हैं मौर्य काल। मौर्य काल जिसकी जो टाइम ड्यूरेशन था वो था 322 ईसा पूर्व से 185 ईसा पूर्व तक। तो जैसे मैंने आप लोगों को पहले बताया है कि आप लोग एक बार इस तरफ को और एक, एक बार इस लाइन को आप लोगों को आ, कुछ टाइम टेन टू फिफ्टीन टाइम्स आप लोग एटलीस्ट पढ़ लीजिए, उसके बाद आप लोगों को जो वर्ड्स हैं वो याद होना शुरू हो जाएंगे। तो सैंड्रोकोटस, सैंड्रोकोटस नाम चंद्रगुप्त मौर्य के लिए यूज़ होता है और ये पूछा भी जाता है कि सैंड्रोकोटस किसके लिए यूज़ होता है। तो सैंड्रोकोटस कोट्स जो यूज़ हुआ है वो है चंद्रगुप्त मौर्य के लिए और ये विलियम जोन्स ने इसे यूज़ किया था। जस्टिन ने कहा था कि चंद्रगुप्त और सिकंदर दोनों के दोनों मिले थे। मीन्स ये माना जाता है कि जो चंद्रगुप्त और सिकंदर हैं इन दोनों का जो था मीन्स एक मीटिंग हुई थी, ये किसके अनुसार है? ये था आपका जस्टिन के, जस्टिन के। आजीव, आजीविक, आजीवक मैंने आप लोगों को कहा था कि आजीवक किसके थे? आजीवक जो धर्म था जो कि भाग्य पर, फेट पे, लक पे बहुत ज़्यादा विश्वास करते हैं, उन्हें आजीवक कहा जाता है। तो इसका जो था वो मक्खली पुत्र गोसाल ने इसको फाउंड किया था। अक्रियावादी, अक्रियावादी ये जो कुछ नाम है ये एक तरफ से, एक तरह से आप इसे धर्म कह सकते हैं या एक तरह से लाइफ का स्टाइल कह सकते हैं। तो जो अक्रियावादी थे वो पूर्ण कश्यप इसके फाउंडर थे। उसके बाद आता है आपका यादृच्छावादी, ये आचार्य अजीत ने इसको फाउंड किया था। भौतिकवादी ये कच्चायन या पकुद, ये दोनों दोनों ने इसको क्या किया था, भौतिकवाद को फाउंड किया था। उसके बाद आते हैं अनिश्चयवादी। अनिश्चयवादी संजय संजय वेटली पुत्र का था। प्रथम भारतीय साम्राज्य जो तैयार किया था, प्रथम भारतीय साम्राज्य से मतलब है कि जो ऊपर हिमालय से लेके कन्याकुमारी तक अगर हम देखें तो वो चंद्रगुप्त मौर्य थे जिन्होंने इसको इस्टेब्लिश किया था महापद्मनंद को हराने के बाद में। बाद में पूछा जाता है कि आपका है कि चाणक्य, चाणक्य के अन्य नाम कौन-कौन से हैं? तो चाणक्य के दूसरे नाम हैं कौटिल्य, उन्हें कौटिल्य भी कहा जाता है और विष्णुगुप्त भी कहा जाता है। चाणक्य के बारे में ये बात है कि उन्होंने क्योंकि अपना जो लाइफ टाइम वो जगह-जगह उन्होंने बिताया था, तो अलग-अलग नाम से उन्होंने आ, हर जगह पे उनका एक अलग नाम होता था। तो उनके जो दो नाम सबसे ज़्यादा विशेष रूप से जो उल्लेख किया जाता है वो है आपके कौटिल्य और विष्णुगुप्त। अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्र जो लिखी है वो किस टॉपिक पर लिखी गई है? तो अर्थशास्त्र है आपकी राजनीति से संबंधित। सेल्यूकस को किसने हराया था? सेल्यूकस को चंद्रगुप्त मौर्य ने हराया था और कब हराया था? 305 ईसा पूर्व में।
रुद्रदामन का जो जूनागढ़ अभिलेख है ये बहुत फेमस है और ये काफ़ी बार पूछा जाता है। इससे पता चलता है कि जो चंद्रगुप्त था उसका प्रभाव पश्चिम पश्चिम भारत तक भी रहा। द प्रिंस बाय मैकियावेली की तुलना किससे की जाती है? ये कौटिल्य के अर्थशास्त्र से की जाती है। आचार्य चाणक्य ने अर्थशास्त्र अर्थशास्त्र लिखी थी और इसकी जो तुलना की जाती है कौटिल्य या चाणक्य के अर्थशास्त्र की, वो द प्रिंस की की जाती है। द प्रिंस किसने लिखा है? मैकियावेली ने लिखी है। लकड़ी का महल चंद्रगुप्त का था। ये बहुत ही एक रहस्यमयी बात थी कि एक राजा जो था जिसका पूरा देश पर शासन था, उसका एक लकड़ी का महल था, मीन्स वो लकड़ी के महल में रहता था। मालवा, गुजरात और महाराष्ट्र, इन तीनों को जीतने वाला जो फर्स्ट जिसने इन तीनों को जीता था वो चंद्रगुप्त प्रथम था। चंद्रगुप्त ने ही इसको प्रथम बार जीता था। दक्कन की विजय भी चंद्रगुप्त ने की थी, दक्कन तक उसने जीता था। और प्रथम जो अस्पताल और औषधि बाग पूरे भारत में जिसने लगाया था वो था अशोक। गांव में स्वायत्तशाही स्वायत्तशासी जो पंचायत होती थी वो किसने शुरू की थी? वो मौर्य शासन का हिस्सा थी। पुनर्विवाह वर्जित था किसके अनुसार? मनुस्मृति के अनुसार। मनुस्मृति में पुनर्विवाह की आज्ञा नहीं दी गई है। जो मागध और सूत वर्ग थे, मागध और सूत वर्ग, वर्ग थे उस टाइम के मौर्य शासन में, वो वीर गाथाओं को कंठस्थ किया करते थे। उनका काम हुआ करता था वीर गाथाओं को कंठस्थ करना। तो अगर पूछा जाए कि मौर्य शासन में जो वीर गाथाओं को कंठस्थ करते थे वो किसका काम था? वो मागध और सूत वर्ग का था। त्रिविध, अशोक ने त्रिविध आधार, त्रिविध को ही, ये मीन्स तीन चीज़ों को राज्य का आधार बनाया था। पहला है सहिष्णुता, दूसरा है उदारता और तीसरा है करुणा। मीन्स उसने जो अशोक था वो तीन चीज़ों को लेकर ही अपने राज्य पर राज्य किया करता था। उसमें से पहला क्या, क्या है? सहिष्णुता, और दूसरा है उदारता और तीसरा है करुणा। देव नाम प्रिय, इसकी उपाधि अशोक ने ली थी। और देव नाम पूछा जाता है कि क्या रीज़न हम बताते हैं कि जो अशोक थे उन्होंने बौद्ध धर्म तो आ, स्वीकार किया था, लेकिन साथ ही साथ उन्होंने हिंदू धर्म को भी नहीं छोड़ा था। उसका रीज़न ये बताया जाता है कि खुद अशोक अपने लिए देवनाम प्रिय की उपाधि उन्होंने रखी थी। सार्थवाह जो वर्ड है, वर्ड है ये किसके लिए यूज किया जाता है? तो सार्थवाह वर्ड व्यापारिक काफिला के लिए यूज किया जाता है। और जो अशोक की शिलालेख हैं उनकी भाषा कौन सी रही है? उनकी भाषा रही है प्राकृत।
डायमेकस जिस टाइम भारत आया उस टाइम भारत में किसका शासन था? डायमेकस, डायमेकस बिंदुसार के टाइम पर भारत आया था। रज्जुक कौन थे? रज्जुक होते थे आपके अधिकारी। किसमें? मौर्य शासन में जो अधिकारी होते थे उन्हें रज्जुक कहा जाता था। सांची का स्तूप, इसे अशोक ने निर्मित किया था। तीर्थ यात्रा में अशोक कहाँ कहाँ गया था? तो पहले वो गया गया, कुशीनगर, लुम्बिनी, कपिलवस्तु, सारनाथ और श्रावस्ती। तो आप लोग देख सकते हैं कि अगर आप मैप में देखेंगे इसे तो आप बहुत अच्छे से आप लोगों को याद हो जाएगा कि कहाँ कहाँ वो गया था। एक ही जगह पर आप लोगों को ये लगभग आपको एक जगह पर एक ही राउंड में अगर आप ऐसे बनाएंगे तो मैप में आप लोगों को ये मिल जाएंगे। उसके बाद आती है जेम्स प्रिंसेप। जेम्स प्रिंसेप वो आदमी है जिसने कि सबसे पहले अशोक के शिलालेख पढ़े थे। तो ये काफ़ी बार पूछा जाता है, फेमस क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम में पूछा जाता है कि अशोक के जो शिलालेख हैं वो सबसे पहले किसने पढ़े थे। प्राक अशोक ब्राह्मी लिपि आ, का जो स्थान है वो हमें कहाँ देखने को मिलती है? अनुराधापुर श्रीलंका में। प्राक अशोक ब्राह्मी लिपि ये किस स्थान से हमें मिलती है? यह है आपका अनुराधापुर श्रीलंका से हमें मिलती है। अशोक का नाम का उल्लेख कौन कौन से अभिलेखों में किया गया है? तो आपका है ये गुर्जरा, मास्की, नेतुर, उड़े गोलम। तो गुर्जर गुर्जर ने मास्क में उड़ेला, आपको इस तरह से याद रखना है इसे, गुर्जर ने मास्क में उड़ेला। और जो गुर्जरा है वो दतिया मध्य प्रदेश में है आपका। भाब्रू स्तंभ, भाब्रू स्तंभ ही एक ऐसा स्तंभ है जहां पे कि अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया था। तो भाब्रू स्तंभ के बारे में क्या स्पेशल है? अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया था। तेरहवें शिलालेख की विशेषता ये है कि कलिंग युद्ध विजय के बारे में उसने बताया है। कलिंग विजय जो बताई गई है वो तेरहवें शिलालेख में बताई गई है। तो कलिंग विजय आपको ध्यान रखना है कि जैसे हम आ, कलिंग लिख रहे हैं तो क और ल इस तरह से लिखते हैं, तो आपको याद रखना है कि ये जो है आप लोगों को इसे बस इस तरफ को कर देना है। तो कलिंग विजय तेरहवें शिलालेख में आ, इसमें मीन्स उल्लेख किया है, बताया हुआ है कि कलिंग युद्ध विजय हुई थी। अभिलेख कौन सा है जिसमें कि जो अशोक के जितने भी अभिलेख हैं उसमें कौन से शासन का वर्णन नहीं किया गया है? वो है आपका सातवाहन। सातवाहन जो आ, उस टाइम राज्य थे उनका उनके बारे में नहीं बताया गया है।
अब जो नीचे के संगम राज्य थे, संगम राज्य का उल्लेख किन अभिलेखों में किया गया है? तो ये है आपका दूसरा और तेरहवां शिलालेख। दो और तेरहवें शिलालेख में संगम राज्य का उल्लेख किया गया है। धार्मिक सहिष्णुता, इसके बारे में कौन सा जो त्रिविध आधार में धार्मिक सहिष्णुता की बात अशोक करते थे, अशोक ने कौन से उल्लेख में किया, कौन से अभिलेख में किया है, वो है आपका बारहवां अभिलेख। धार्मिक आधार पर भूमिदान कौन से राजा किया करते थे? और इसमें सातवंश राज, जो सातवाहन राजवंश अभिलेख है, इस बात को लिखा गया है कि धार्मिक आधार पर भूमिदान भी किया जाता था। जो कलिंग है उसके बारे में एक दो फैक्ट हैं जो आप लोगों को पता होने चाहिए। पहला है कि अशोक ने मौर्य साम्राज्य में जोड़ा, मीन्स उससे पहले कलिंग को नहीं जीता गया था। यह दक्षिण भारत को जाने वाले स्थलीय समुद्री मार्गों को नियंत्रित करता था। तो अगर कलिंग जो था वो दक्षिण भारत की तरफ जितने भी मार्ग जाते थे, या स्थलीय हो गए या समुद्री हो गए, तो उन चीज़ों को नियंत्रित करता था। इसलिए मौर्य साम्राज्य के लिए ये जरूरी हो गया था कि वो कलिंग विजय करें। मेगस्थनीज ने भारत को कितने भागों में बांटा था? तो ये हो गया आपका सात। तो जब भी आपको सेवन दिखे तो आप लोगों को याद होना चाहिए, या आप इस तरह से प्रैक्टिस कर सकते हैं कि सेवन जो है वो किससे रिलेटेड है। तो मेगस्थनीज ने भारतीय समाज को सात भागों में बांटा था। उन्होंने कहा था कि यहाँ पे कुछ लोग दार्शनिक हैं, फिलोसोफर हैं, कुछ कृषक हैं, फार्मर हैं, कुछ हंटर हैं, शिकारी हैं, कुछ पशुपालक हैं जो पशुओं को पालते हैं, व्यापारी हैं, शिल्पी हैं, योद्धा हैं और निरीक्षक हैं, और कुछ यहाँ पर मंत्री हैं। तो ये सात भाग उन्होंने बताए थे। मौर्य शासन, मौर्य के बारे में लिखा हुआ है कि संस्कृत कला साहित्य का विकास उन्होंने सबसे ज़्यादा किया। तो मौर्य शासन में हमें क्या देखने को मिलता है? संस्कृत कला साहित्य का विकास। उन्होंने प्रांतीय विभाजन अपने शासन का किया था। हिंदुकुश तक उनका साम्राज्य रहा है। तो जो आपका हिंदुकुश पर्वत है, हिंदुकुश पर्वत आपका अफगानिस्तान तक स्ट्रेच होता है, ठीक है। ये आपका ऊपर अगर आप देखेंगे इंडिया के मैप पर, इंडिया के मैप के ऊपर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर अफगानिस्तान तक, तो उन्होंने अफगानिस्तान तक उन्होंने अपना साम्राज्य फैलाया था। इंडिका, इंडिका बुक किसने लिखी थी? इंडिका बुक लिखी है मेगस्थनीज ने। इंडिका जो है उसमें क्यों इम्पोर्टेंट है इंडिका बुक हमारे लिए, उसमें पाटलिपुत्र का प्रशासन का उल्लेख किया गया है। टॉलमी फिलाडेल्फस, टॉलमी फिलाडेल्फस एक जो शासक थे वो थे मिस्र के और उनके साथ में अशोक के संबंध थे। तो मिस्र तक भी अशोक के राजनीतिक संबंध हुआ करते थे। सोहगौरा तामपत्र। सोहगौरा तामपत्र क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि इसमें लिखा गया है कि संकट काल हेतु अनाज का संग्रह किया जाएगा। ये जो एक तरह से जो सोहगौरा ताम्रपत्र है ये एक शाही आदेश था। सीरिया व मिस्र के साथ संबंध किस किन शासकों के रहे थे? तो वो थे आपके मौर्य शासक। मौर्य शासकों के सीरिया और मिस्र के साथ में भी संबंध रहे थे। सीताध्यक्ष, सीताध्यक्ष किसे कहा जाता था? शीशा सीताध्यक्ष हुआ करते थे भूमि कर अधिकारी। तो आपको सीता वर्ड से ध्यान रखना है कि जो सीता माता थी वो कहाँ से, वो एक मटके से, मटके के अंदर भूमि में क्या थी, अंदर मिली थी। तो इसलिए आपको भूमि से रिलेटेड आप लोग इसे याद रख सकते हैं। समाहर्ता कौन होते थे? समाहर्ता राजस्व एकत्र किया करते थे। जो राजाओं को राजस्व एकत्र करना होता था वो समाहर्ता जो उनके अधिकारी थे उनके द्वारा किया जाता था। रिवेन्यू, अगर आप राजस्व को देखें तो यहाँ पे हम याद रखेंगे रिवेन्यू। नेक्स्ट है आपका पौतवाध्यक्ष। पौतवाध्यक्ष कौन होते थे? पौतवाध्यक्ष तौल माप अधिकारी होते थे। तौल माप अधिकारी जो मेजरिंग करेंगे, चीज़ों को मापेंगे, तोलेंगे, वो क्या किएंगे, वेट करेंगे, उनको पौतवाध्यक्ष कहा जाता था। उसके बाद अगर हम बात करें कि तक्षशिला वर्ड की, तो तक्षशिला ये आपको, आप लोगों ने पिछले लेसन में भी सुना होगा, ये मौर्य काल में शिक्षा का सबसे बड़ा केंद्र था। भाग व बलि क्या थे? ये एक तरह के टैक्स थे, ये एक तरह के कर हुआ करते थे। जन्म व मृत्यु पंजीकरण ये आज भी चला जा रहा, चला आ रहा है। आज भी आप लोग देखेंगे कि जो नगर पालिका है उसका एक काम होता है कि वह जन्म और मृत्यु का पंजीकरण करे। तो ये मौर्य शासनकाल का हिस्सा, हिस्सा था। उस टाइम भी जन्म और मृत्यु का पंजीकरण किया जाता था। अंतिम मौर्य शासक कौन थे? अंतिम मौर्य शासक थे बृहद्रथ। बृहद्रथ और बृहद्रथ की हत्या किसने की थी? पुष्यमित्र शुंग ने। पुष्यमित्र शुंग क्या था? ये बृहद्रथ का सेनापति था और बृहद्रथ बहुत ही आलसी इंसान था। और अंतिम जो शासक जो शुंग राजा थे वो थे देवभूति। और देवभूति की हत्या किसने की थी? वासुदेव कर्ण ने की थी। वासुदेव कण्व ने। तब उन्होंने कण्व वंश की स्थापना की थी। कुछ यहाँ पर लिस्ट हैं, इन लिस्ट इस दो तीन लिस्ट को देख लेते हैं। जो यहाँ पे आप लोगों को एक शॉर्टकट मैं आप लोगों को बना के दे देता हूँ, आप लोगों को इजीली याद हो जाएगा। बहुत अच्छा शॉर्टकट है कि आप लिखेंगे मेगस्थनीज को फांसी हुई। मेगस्थनीज, मेगस्थनीज को फांसी हुई। इस तरह से आप लोगों को याद रखना है। मेगस्थनीज को फांसी हुई। अब आप देखिए यहाँ पर मेगस्थनीज तो मेगस्थनीज हो गया, को फांसी, यहाँ से फा से हो गया फाइयान, और सी से है आपका यहाँ पर एक रह गया है, उसका नाम था संयुगन। संयुगन एक और आया था, उसका नाम था संयुगन। तो आप लोगों को याद रखना है, मेगस्थनीज को फांसी, फा से फाइयान, सा से संयुगन, और हुई से हा से हो जाएगा आपका वेनसांग और ई से इत्सिंग। तो मेगस्थनीज को फांसी हुई में आप लोग खुद अपने नोट्स जब बनाएंगे फांसी से, तो यहाँ पे आप संयुगन भी लिख लेंगे, संयुगन। तो फांसी हुई, फाइयान, वेनसांग और इत्सिंग। एक चीज़ और ध्यान रखना है आप लोगों को कि ये किसके उसमें आए थे। तो मेगस्थनीज आया था चंद्रगुप्त मौर्य के काल में, फाइयान क्या आया था वो चंद्रगुप्त सेकंड के काल में, वेनसांग हर्षवर्धन के काल में आया था। वेनसांग सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, तो वेनसांग को आपको याद रखना है कि ह और ह, ये हर्षवर्धन, वेनसांग हर्षवर्धन। इत्सिंग जो आया था वो सातवीं सदी में आया था। अब कुछ नाम है यहाँ पर जो दूसरी लिस्ट है, फर्स्ट लिस्ट तो आप लोगों को याद हो गई होगी। अब सेकंड लिस्ट है कि चंद्रगुप्त को सेंडोकोटस कहा जाता था और बिंदुसार का अन्य नाम था अमित्रघात। उसके बाद आता है अशोक, अशोक ने खुद का नाम प्रियदर्शी रखा था और चाणक्य को विष्णुगुप्त कहा जाता है। तो कई बार ये मैच करने के लिए आ जाते हैं आप लोगों के पास में। उसके बाद आते हैं कुछ स्मारक हैं जो आप लोगों को याद होने चाहिए। जो कौशाम्बी है उसमें आपको घोसिता राम मठ मिलेगा, कुशीनगर में रामभर स्तूप है, सारनाथ में धमेक स्मारक मिलेगा और जो श्रावस्ती है उसमें सहेत महेत है। फिर आपको एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि गिरनार क्षेत्र में जो जल संसाधन आ, की का प्रयास किया गया था वो किसने किया था? तो दो राजा आप लोगों के हैं, चंद्रगुप्त मौर्य और अशोक के, गिरनार क्षेत्र में। उसके बाद बुलंदी बाग, बुलंदी बाग जो नाम है वो है आप लोगों का पाटलिपुत्र का पुराना नाम। तो पाटलिपुत्र का नाम पूछा जा सकता है कि पुराना नाम क्या है, तो वह है आपका बुलंदी बाग। रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख हमने अभी आ, बात की थी ऊपर, तो उसमें आपके चंद्रगुप्त और अशोक दोनों के नाम हैं। तो रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख आप लोगों को याद रखना है। यहाँ पर है आपका व्रात्य क्षत्रिय, व्रात्य, ठीक है, व्रात्य मीन्स होता है फॉलन, फॉलन। तो व्रात्य क्षत्रिय जो थे वो कौन माने जाते थे? विदेशी लोगों को मनु ने अपनी मनुस्मृति में इनके बारे में लिखा है।
पंकोदक सन्निरोधे, कीचड़ फैलाने पर जो जुर्म लगता था, एक्चुअली जो अगर आप अभी हिंदी भी याद करेंगे तो पंक, पंक मीन्स होता है कीचड़, तो याद रखना आपको, अगर आप सड़क पे कीचड़ फैलाते, अगर आप मौर्य काल में होते तो आपको जो कर देना पड़ता या आपको जो जुर्माना देना पड़ता वो होगा, होता पंकोदक सन्निरोध है। धर्मस्थनीय व कंटक शोधन, ये कौन क्या हुआ करते थे? ये न्यायालय हुआ करते थे। धर्मस्थनीय और कंटक शोधन, कंटक शोधन अधिकारी उनको कहा जाता था जो दंड दिया करते थे। राज, राज के सप्तांग, राज्य के सात अंग बताए गए हैं, seven parts of a state. कौन कौन सी बताए गए हैं? उसमें है आपका राज्य, सॉरी राजा, अमात्य, अमात्य मीन्स मंत्री, जनपद जो स्टेट, दुर्ग, एक काशल किला भी होना चाहिए, कोष होना चाहिए, पैसा होना चाहिए, सेना होनी चाहिए और उसके राजा के मित्र भी होने चाहिए। गुजरात मौर्य साम्राज्य का के बारे में कहाँ से हमें मिलता है? तो ये भी आपका क्या है, रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख से। तो गुजरात में मौर्य साम्राज्य रहा या अशोक का नाम हो गया या आपका चंद्रगुप्त का नाम हो गया, ये सभी आपके रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख से पता चलता है। श्रीलंका तक अशोक का साम्राज्य नहीं था, मीन्स श्रीलंका में जो आक्रमण किया था या जीतने की कोशिश की थी वो राजेंद्र प्रथम ने की थी, लेकिन अशोक ने वहाँ तक अपना राज्य नहीं फैलाया था। शाहबाज गढ़ी अभिलेख जो है वो इसलिए फेमस है क्योंकि वहाँ उसमें खरोष्टी लिपि में उसे लिखा गया था, और खरोष्टी लिपि जैसे हम इधर से लेके इधर को लिखते हैं तो खरोष्टी लिपि इसके उल्टे में लिखी जाती है। जो प्राचीनतम लेख लिखे गए हैं वो लिखे गए हैं आपकी प्राकृत भाषा में, और पशु बलि पर लेख जो रोक लगाई गई है। अभी मैं जब आप लोगों को दो बहुत इंपॉर्टेंट बुक्स की पीडीएफ आप लोगों को इसके बाद दूंगा और उन्हें डिस्कस भी करूंगा, पूरी बुक जो है वो आप लोगों के साथ डिस्कस भी होगी, उनके थ्रू भी क्लासेस चलेंगी। तो अभी जो नोट्स हैं आप लोगों के शॉर्ट नोट्स, उन्हें आप लोग पढ़िए, और वो जो दो बुक आप लोगों को मिलेगी उसमें मैं आप लोगों को काफ़ी सारे शॉर्टकट्स वहाँ पर भी बताऊंगा। लेकिन अभी आप लोगों का जो काम है आपके लगभग थर्टी डेज़ का, उसमें यह है कि आप लोगों की जितनी वोकेबलरी आप गेन कर सकते हैं हिस्ट्री की, ज्योग्राफी की, वो हम करने जा रहे हैं। तो शिलालेख फर्स्ट में पशु बलि पर लो रोक लगाई गई है। कर चोरी दंड, ये इस पर क्या मौर्य लोग क्या दंड दिया करते थे? अगर आपने कर चोरी की है, टैक्स नहीं दिया, तो उस पर आपको सीधे मृत्यु दंड दिया जाता था। लोथल, लोथल अब कुछ यहाँ पे इंग्लिश में नाम दिए गए हैं, कई बार ये इसी तरह से दे दिए जाते हैं। तो लोथल जो है वो एंशियंट डकयार्ड उसको माना जाता है, बंदरगाह उसे माना जाता है। सारनाथ को फर्स्ट सरमन ऑफ बुद्धा, तो जो बुद्ध ने सबसे पहला सरमन दिया था वो कहाँ पे दिया था? सारनाथ में। Nalanda great seat of Buddhist learning, जो नालंदा विश्वविद्यालय था उसमें बुद्धिस्ट लर्निंग का वो सबसे बड़ा प्लेस माना जाता है। और राजगिरी जो है वो सारनाथ से रिलेटेड है आप लोगों का। तो इसी के साथ हम लोगों ने अभी मौर्य साम्राज्य के जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जितने बनते हैं वो कंप्लीट कर लिए हैं। साथ ही साथ आप लोगों के पास में ये पीडीएफ होगी, आप लोग इसे प्रैक्टिस करते हुए।